हेलो फ्रेंद्स वेलकम तो मार यूटूब चैनल चलेगो गड़ते हैं आपना फार टाइप आदम आपको कुछ नया सिखाएंगे फार टाइप मारा यह है कि जब डिजेट आपको फ्रेक्शन में दी रखी हो तब आपके ऐसे परसेंटेज को काल्पुरेट करेंगे चलेगो आपको सम्झाते हैं आपको सम्झाते हैं आपको सम्झाते हैं A is 5 by 8 of B fine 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 B is what percent less than more आपको आपको पता है आपको पता है था कि जो भी बटे वेग होगी जो भी डिवनोमिनेटर भी होगी संख्या तो वह किसकी होगी ओफ किसके साथ है यहापर बी के साथ है तो एट यहाँ से हम बता सकते हैं कि जो भी है वह हमारा क्या होगा एट होगा जिसके साथ भी ओफ, than, from आएगा वही उसकी डिजिट होगी जो कि टिवनोमिनेटर में कीपर होगी अगर यहाँ पर से का होता तो हमारी जैसे हिंदी में हम बोल सकते हैं कि ए बी का पांच बटे आठ है तो ग्याद करें बी ए से कितना परसेंट अधिक है या ज्यादा है तो यह हिंदी में कोश्चन होगा हमारा कि बी ए से कितना परसेंट जादा है किटना परसेंट अधिक है राट है तो हमें पंस है तो हमें अगता है B minus A, sorry हमसी गोफेज़़ दढ़ाम, A minus that is 3, तो हमारे difference कितना आया, 3 आगया, difference is 3, पर लेकिन calculate किसे लना है, A से करना है में calculate, तो denominator में कितना जाएगा, A जाएगा, A कितना दिया है, 5 दिया है, difference कितना है, 3 आया है, और multiply किसे करेंगे, 60% कमारा answer यहां से calculate करिए तो 60% क्या होगा B जो है वो 60% ज़ाद है चलिए फिर बादो देखे हैं A is 5 by 8 of B तो 5, B is what percent more than A चीक्या है तो जिसके हमने पढ़ाता है स्टार्टिक में ही जिसके साथ O rank होगा तो उसकी value denominator में होती है तो यहां पर B के साथ ओप है तो हमारी B की value यहां से हमें पता लग गई 8 होगी तो A कितना होगा? 5 और यहां पर इनों का difference कितना आ रहा है क्योंकि वो हमसे percent more यह less पूछता है तब हमें यह करना है तो तब हमें उसका difference देखना पड़ता है तो यहां पर difference कितना है? यह गया सकता है? B minus A is equals to this 3 then denominator में हमेशा हो जाएगा यहां पर हमारा then दिया हुआ है तो किस से calculate किरवा रहा है? वो A से पूछ रहा है तो A गया मीचे बटे में या फिर denominator पर किया चकता है? 3 तीन जो इमका difference आ यहां हमारा यहां पर फिर निकाना है अपर ज्याद करना है तो इसलिए हमें इसलिए हमें इसलिए पर किया है इसलिए तो किया है तो हमारा के result आता है 60% तो चलें एक और पॉर्शन कर रहते हैं इसलिए रिलेटेड तो चलें एक और पॉर्शन कर रहते हैं इसी में चेंज कर लेते हैं हम थोड़ा सा यहां पर चेंज कर लेते हैं फ्रेक्शन को चेंज कर लेते हैं 5 by 9 लेते हैं और 8 कर लेते हैं और यहां पर चेंज कर लेते हैं अब यहां पर आप देएंगे की 9 किसकी वैल्यू है जो 9 है हमारा वो हमारी वैल्यू की A की तो here A is equals to 9 and B is equals to 5 अब फिर से वो इस question पर less than और more than इसमें क्या पूछ रहा है more पूछ रहा है ठीक है ना फिर से हम क्या करेंगे इन दोन संच्छा होगा क्या देखेंगे difference देखेंगे तो difference क्या आएगा हमारे पास A minus B is equals to 9 minus 5 is equals to क्या आएगा 4 आएगा ठीक है ची किस से पूछ रहा है वो बी से पूछ रहा है तो पी हमारा का जाएगा नीचे बी की जो हमारा 5 है और A है difference और more पूछ रहा है तो फिर क्या आएगा 4 मतलब जो difference है और फिर से हमें finding करना है तो इसके लिए में multiply करना है तो फिर से काट लिए इसको दिया जाएगा मारा 80% चले तो मैं आपको एक question देती हूँ जिसको आपको solve करना होगा इसी तरीके का है आपको solve करना है पर चले तो हम change करना है यह पर change सबहती हूँ है और इस बार हम आपसे more नहीं पूछता है और पूछता है और यहां पर यहां पर आप लीजिये कितना लेंगे आप 4 by 5 ले लीजिये ठीक है तो यह आपको होग होते है यह आपको करना पड़ेगा चले तो फिर आपने next step कर लेते हैं जो कि हमेरा होगा type 4 जो next type है हमारे पास वो questions आपसे इस तरीके से पूछेगा कि कोई संख्या है जो आपको दूसरी से जादा दे दिया है जैसे लाए बी इस 25 परसेंट यह 25 परसेंट मोर देन ए लेंट फाइंड ए इस बोर्ट परसेंट लेस देन ए ठीक है चले हम पोशन लिख देते हूं सब ज़्यादा समझ में आए आपको अ बीजी इस 25 मोर दे से जाफ़ दियो परसेंट लेस ए लेस बोर्टा यह झरते हैं B ठीक है क्या पर है B is 25 more than A more than A find A is what percent less than B ठीक है nिकलना क्या what find A is what percent less than B और given क्या है ये B is 25 more than A तो चले solve करते हैं इसमें आपको ये पता नहीं चल रहागा कि A क्या है B क्या है क्योंकि last time जो पुशन किया था उसमें तो fraction given था जिसके विए से हमने O था उसके साथ A के साथ एक बेके साथ तो देख लिया था तो आपको ये पर चला पड़ेगा कि जो आपका A है जैसे आपको पूछा है B is 25 more than A तो आपको A को एज्यूम करना पड़ेगा ये ये पर हंडर्ड्ड अगर वो B को देता ये फिर A को देता है किसकी रेस्पेक में वो कूछ रहा है जिसकी रेस्पेक में वो कूछ रहा है आपको उसको ही 100 एज्यूम करते चलना पड़ेगा जैसे वो किसकी रेस्पेक में वो कूछ रहा है A की रेस्पेक में वो ये कह रहा है कि जो हमारा B है वो 25 ज्यादा है A से तो यहाँ पर a को क्या मानना पड़ेगा आपको let a is equal to 100 ठीक है assume कर लिया आपने 100 तो अब वो कह रहा है b is 25 more than a तो आप इस से भी इंगा सकते हो कि b कितना होगा और वेसी बात तर b आपका 125 होगा कि वो 25 ज्यादा कह रहा है जब आपने a को 100 माना है तो आप कभी कितना होगा 125 होगा तो आप आप देख लीजिए और वो क्या कोशन के रहा है find find मतलब multiply आपको करना पड़ेगा ठीक है find a is what percent less than b अब वो किया रहे less than और more than आपको फिर से भाया रत रत रहना पड़ेगा कि मने क्या करना था less than और more than की questions पे हमने हमेशा उन दोनों का difference देगा था तो यहां पर हमारे difference कितना आता है क्या आप मैं directly सकती हूँ या फिर पूरा solve करके दिखाना पड़ेगा चले मैं करके दिखा देती हूँ आपको difference होगा b minus a is equals to 125 minus 100 is equals to 25 जो कि हमारा already हमें दिया भी हुआ है क्यों हो कह रहे है 15 ज्यादा है ठीक है तो चलिए अब हमारे यहां से ही आगी है फिर किस की respect में हो पूछ रहा है हमसे वो पूछ रहा हमें से b की respect में चलिए तो b कितना ह है 125 यह जाता है direct हमारा denominator मतलब पते में अब हमारे difference कितना आया है 25 आया है और multiply करना पड़ेगा क्योंकि हमें यहां पर 5 करनी है तो चले कट कर लेता है यहां से यह 5 टाइंस जाएगा और यहां से जाएगा 20 ताइंस तो आगया आपका direct 20 पर सेंट I think आपको सबको समझ में आवे रहा होगा चलिए शिर्पी एक बार देखे रहे हैं इस question में question है हमारे पास b is 25 more than a.a is what percent less than b सबसे पहले तो question को समझना है important होता है अगर question को समझ में दिया है तो आप solution क्या तरो होगी आगे ठीक है तो यहां पर आपने देखा कि हमने हमको condition given की तो इसलिए हमने क्या आप माली एज्यूम कर लिया क्योंकि percentage को 100 पर ही calculate करते हैं तो हमने 100 इसको assume कर लिया अब हमने इसके respect में वी को निकाल लिया वी को कैसे निकाला क्योंकि हमने given air condition उसके condition हमने इसको निकाला है चले फिर हमने क्या है वह less than more than पूछ आया तो हमने देखा था कि जब हमने less than और more than पूछ था है तो हमने मिक्शा difference देखते हैं तो यहां पर आपका difference जो है आपका 25 आया अब वो किसकी respect में पूछ है less than or more than है आप हमसे मूछ है less than B तो फिर हमारा B आएगा denominator मतलब पटे में तो 25 आव यह जो है हमने difference रखता है यहां पर multiply किया क्यों करा है क्यों कि हमें यहां पर fine करने percentage ना कि हमें percentage दी हुई है तो इसलिए फिरा में इस्टेस काटाव से सोल किया ब्ला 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 जो भी गया और अमारे मासा माने चलता है यहां आस्तरा है चलिए तो अब बल चलिए कोई कुश्चिन पर लेते हैं से लिएटिट यहां यह वोप आपको सम्दूस्तों आगिया होगा चलिए लड़ते हैं कोई कुश्चिन यहीं की चैन्सवर लगा आप सो और इसमें वह गई आप पर संटीज और लगा दीजिए चीक्ट ना तो मैं भूल लेती बट अब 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 लगाओगे फिल लेग लगाओगे तो भी चल राइगा कोई किकन यहीं लेकिनी सीवर कर लेते हैं थोड़ा से चैन्स कोश्चन में और इसको एक्स्प्रेइन कर लेते हैं दुबारा से चलिए 50% है इसको कर लेते हैं यहां पर हमने गीवन आपको दिया है बी इस 50% मोर दन ए 50% मोर दन ए 5.a is 4% less than यह फिर more than more नहीं दिया है लेसी है लेसी लेके चलता है more नहीं दुदता है than b और फिर से आपको कंडिशन उसी पर a पर नहीं लवाएज़े तो हम a को 100 ही एजूम चलिए नहीं करेके अब यहां पर जो b हुआ उसमें क्या changes आएगा यहां पर 50% है तो जारी ची बात है यहां पर हमारा 150 हो जाएगा और अब यहां से सारा change करना करेगा आपको यहां से चलिए रिफरेंस निकाल लेते हैं क्योंकि वह less than more than नहीं पूशा है तो 150-100 is equal to 50 which is 50 upon किसके रिए स्पेक्टर कुशर भी यहे तो 150 then 100 चलिए तो फिर आपको आता है तो आप काटेंगे तो डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करेंगे तो आपको इतना आएगा ठीक है चलिए आपके लिए फिट्स में कोशन देती हूं चलिए आप यहां पर चेंच कर लीजिए बी और एक को टे कर लीजिए बी कर लीजिए यहां पर आप लेजिए किते पसंद लिखेंगे आप 70 पसंद लिखेंगे कि बीखेंगे रहे हैं तो पस्कोई आपका हूई जिसके में कुछ है ुच्छ आए उसको ऑढेस्जिम करना है अब हो से डिफेरेंट जुट्योड देंगे दो उनलिखेंगे यह उसी चाहरा है आप कर दो हैंना हरामशे हसते रहिए, खुछ रहिए और पढ़ाय करते रहिए